आज मैं आप लोगों के साथ लेकर के आए हूँ एक बहुत ही अमेजिंग से फेस पैक की रेसिपी। तो आज सिर्फ एक चम्मच गेहूं का आटा वो करके दिखाएगा जो शायद आपके महंगे महंगे क्रीम भी फेल हो चुके हैं। जी फ्रेंड्स, आज हम एक चम्मच के गेहूं के आटे से अपने स्किन का जो फेयरनेस है वो बढ़ाएंगे, अपने स्किन की जो स्पॉट्स है वो कम करेंगे और गाइस इससे रिज़ल्ट बहुत ही अमेजिंग आता है। आप इस फेस पैक को सिर्फ फेस पे ही नहीं पूरी बॉडी पे लगा सकते हैं, जहाँ काले दाग धब्बे हैं वहाँ पर भी इन्हें लगा सकते हैं। रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आएगा और एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आइए फटाफट से इसे शुरू कर लेते हैं।
Hello guys, welcome back to Goldie की दुनिया। तो जैसा कि गाइस आप जानते हैं कि मैंने अभी कुछ दिन पहले एक हेयर पैक आप लोगों के साथ शेयर किया था जो कि रेड ऑनियन से बनाया जाता है और वो मेरे व्यूअर्स को बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो आज इसी तरीके से मैं लेकर के आया हूँ एक बहुत ही अमेजिंग सा फेस पैक। वो ऐसा फेस पैक होने वाला है जिससे कि आपके पूरे जो फेस का टैन है वो फटाफट से चला जाएगा और बहुत ही इंस्टेंट काम करता है। ये बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है। बेसिक इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करेंगे जो कि आपके घर पे ही होगा और इससे रिजल्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग आएगा। ट्रस्ट मी, आप इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही अमेजिंग है। इसे आप किसी की भी स्किन टोन पे लगा सकते हैं, चाहे वो ड्राई हो, नॉर्मल हो, ऑयली हो, आप किसी भी स्किन पे आप इसे लगा सकते हैं। रिजल्ट एकदम बहुत ही अमेजिंग आएगा। और आप अगर चाहते हैं कि आपका स्किन, आपका जो बॉडी है वो ब्राइट हो जाए तो इस फेस पैक को यानी कि इस पैक को आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही अमेजिंग है। तो आइए शुरू कर लेते हैं।
वाइटनिंग Brightening फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक छोटा सा बोल लेंगे और इस बोल में हमें डालना है एक बड़ा चम्मच के करीब गेहूं का आटा। ये वही गेहूं का आटा है जिससे कि आप रोटी बना करके तैयार करते हैं, तो आप नॉर्मल वाला कोई भी गेहूं का आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। गेहूं का आटा डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे कॉफ़ी पाउडर। तो मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा महंगे वाले कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है। ये जो दो रुपये का सैशे आता है ना, बस उतना ही हमें इसमें कॉफ़ी पाउडर ऐड करना है, जो कि आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिलेगा। अगर आपके पास बड़े बॉटल वाला कॉफ़ी पाउडर है तो आप आधा छोटा चम्मच आप ले सकते हैं। तो ये पूरा सैशे मैं इसमें डाल दूँगी। कॉफ़ी से बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंस्टेंट रिजल्ट आता है। तो कॉफ़ी पाउडर डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे चुटकी भर के करीब हल्दी पाउडर, यानी बहुत ज़्यादा नहीं, एकदम चुटकी भर के करीब हल्दी पाउडर लिया है। हल्दी पाउडर बहुत ही अच्छा होता है हमारे चेहरे की निखार बढ़ाने के लिए और आपने तो देखा होगा कि मोस्टली पैक में हल्दी पाउडर डाला ही जाता है। हल्दी पाउडर हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसमें डालने वाले हैं शहद एक बड़ा चम्मच के करीब। आप हनी के बारे में जानते हैं कि काफ़ी अच्छा मॉइस्चराइजिंग का काम करता है ये और नेचुरल मॉइस्चराइज़र है ये। तो एक बड़ा चम्मच हम इसमें शहद डाल देंगे। इसी के साथ साथ ना मुझे इसमें डाल देना है एक और बहुत ही अमेजिंग चीज़, वो है लेमन जूस। जी फ्रेंड्स, लेमन जूस के बारे में सभी लोग जानते हैं कि एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है और ब्राइटनिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, विटामिन सी का काम करता है ये। तो याद रखिएगा, नींबू को खाली ऐसे ही अपने स्किन पे नहीं लगाना है, आपको किसी न किसी चीज़ के साथ अप्लाई करके लेमन को लगाना है, वरना फेस ख़राब होने के चांसेस है। तो हमने यहाँ पे एक छोटा चम्मच के लेमन जूस हमने इसमें डाल दिया है। तो अच्छी तरीके से लेमन को स्क्वीज़ कर लेंगे ताकि पूरा रस इस बोल में चला जाए।
और अब ना मुझे क्या करना है, इन सभी चीज़ों को करना है अच्छी तरीके से मिक्स। तो अगर आपको लगे कि मिक्सचर अभी भी थोड़ा सा ड्राई है तो आप क्या करिए, इसमें आप कच्चा दूध डाल सकते हैं या फिर आप क्या कर सकते हैं, इसमें रोज़ वाटर डाल सकते हैं। तो मैं इसमें एक से डेढ़ बड़े चम्मच के करीब रोज़ वाटर ऐड करूँगी। और अब मैं फिर से इस फेस पैक को अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी ताकि एकदम परफेक्टली मैं इसे मिक्स कर पाऊँ और इसे अप्लाई करने में आसानी हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे फेस पैक बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स लिया है वो अपने किचन में से ही लिया है और इस किचन में से लिए गए सारे प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं, काफ़ी नेचुरल है और इसे लगाने पे बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आएगा। तो आइए मैं आपको बता देती हूँ कि इसे कैसे लगाना है और जब भी आप लगाएं आप पूरे बॉडी पे, फेस पे आप फ्रेश बना करके ही इसे लगाएं, स्टोर करके बिल्कुल मत रखिए।
सो फाइनली आप देख सकते हैं कि फेस पैक अब मेरे हाथों में है। अब मैं अपने फिंगर के थ्रू इसे अच्छे से लगाऊंगी। अगर फिंगर से आप नहीं लगाना चाहते हैं तो ये छोटे वाले स्पून से ही आप इसे लगा सकते हैं या ब्रश का इस्तेमाल भी कर सकते हैं अपने फेस पे अप्लाई करने के लिए। और याद रखिएगा, अगर आप नहाने से पहले इसे लगाते हैं ना तो और भी अच्छा रहता है, ताकि इसे निकालना बहुत ही आसान हो जाएगा। वैसे तो ये, ये बहुत ही आसानी से निकल जाता है अगर आप इसे ड्राई अच्छे से करें तो। तो हम इसे अच्छी तरीके से चारों तरफ अपने फेस पे लगाएंगे। अगर आपको लगता है कि बॉडी में जैसे कि आपके अंडर आर्म्स ब्लैक हैं या फिर आपको ऐसा लगे आपके नी ब्लैक्स हैं, एल्बोज ब्लैक हैं, तो आप वहाँ पर लगा करके अपने स्किन को ब्राइट कर सकते हैं।
बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट आता है और जिन लड़कियों की शादी होने वाली है वो भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। एक तरीके से उपटन का भी ये काम करता है और इसे आप हफ्ते में दो बार लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरे फेस पे, नेक पे, थोड़ा सा मैंने गर्दन पे भी लगा लिया है इसे। और अब मैं क्या करूँगी, इसे अच्छी तरीके से सूखने दूँगी और जब ये सूख जाए, लगभग पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे इसे सूखने में। और जब ये सूख जाएगा फिर मैं आपको बताती हूँ इसे रब करना, हमें वॉश बिल्कुल नहीं करना है। रब करेंगे तो क्या होगा, आपके जो स्किन के जो छोटे छोटे हेयर है वो भी निकल जाएंगे, फेस ब्राइट भी हो जाएगा और बहुत अच्छा ग्लो करेगा। तो चलिए जब ये सूख जाएगा उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ कि इसे हमें कैसे निकालना है, फिर मैं आपको बताऊँगी। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि फेस पैक बहुत ही अच्छी तरीके से सूख गया है। अब ये देखिए बहुत ही ईजिली तरीके से मैं इसे टच कर रही हूँ, अच्छे से सूख गया है। तो अब मुझे क्या करना है, इसे अपने हाथों से ही इसे हल्का सा रगड़ते हुए इसे निकालना है। बहुत ज़ोर से मत रगड़ना, हल्के हाथों से हमें इसे रगड़ना है। ये देखिए बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं है, ये इस तरीके से आप देखेंगे निकलते जाएगा। अगर आप सिर्फ बेसन लगाते हैं ना तो उसे निकालने में थोड़ी सी परेशानी आती है, बट यहाँ पर हमने लगाया है गेहूँ का आटा, तो इसे निकालने में बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। ये फटाफट से ये देखिए रिमूव हो जा रहा है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये निकलते जाएगा। और आप धीरे धीरे आप मेरे स्किन को देखेंगे ना, आप जो पहले मेरे स्किन कैसी थी और अब देखिए इंस्टेंट ग्लो आपको ये देगा। बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट आता है गाइस, तो ज़रूर एक बार ट्राई करना आप। और आप इसे हफ्ते में दो बार तो कम से कम लगाना ज़रूर, और जिनकी शादी होने वाली है उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है, वो इसे हफ्ते में तीन से चार बार ज़रूर लगाएं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा इसका।
और आप देख सकते हैं कि मैंने इसे बहुत ही अच्छी तरीके से रगड़ते हुए निकाल दिया है, पूरी तरीके से निकल गया है। और अब मेरी स्किन आप देख सकते हैं अभी वॉश नहीं किया मैंने, सिर्फ अभी इसे अच्छे से निकाला है। तो इस तरीके से चारों तरफ से हमें इसे निकाल लेना है। आप इस ना होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना, डेफिनेटली आपको बहुत ही अमेजिंग इसका रिजल्ट आएगा। और ये स्किन को फटाफट से ग्लो करता है, जो दाग धब्बे हैं वो निकल जाते हैं, टैन रिमूव हो जाता है। तो मुझे तो ये फेस पैक बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगा और मैं हफ्ते में दो बार तो एटलीस्ट लगाती हूँ। आप इसे अंडर आर्म्स में, नीज़ पे और चाहे तो एल्बोज़ पे भी लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि पूरे पैक को मैंने अच्छी तरीके से रिमूव कर लिया है। अब बारी है मैं फटाफट से फेस को अच्छी तरीके से वॉश करके आती हूँ और उसके बाद मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाऊंगी। सो फाइनली आप देख सकते हैं कि मैंने फेस को अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं मैंने फेस पे बिल्कुल भी कोई मेकअप नहीं किया है, सिर्फ लिपस्टिक लगाया है और एक छोटी सी बिंदी लगाई है। और आप देख सकते हैं जो मेरा फेस है कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। तो आप इस ना होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करना, स्पेशली जब आप बाहर से आते हैं और आपको फेस पे टैन है तो आप ज़रूर ट्राई करना। इंस्टेंट आपका टैन निकल जाएगा, ब्लैक स्पॉट्स हैं वो भी निकल जाएंगे और आपका जो फेस है बहुत ज़्यादा ब्राइट हो जाएगा, ग्लोइंग करेगा। तो ये होम रेमेडी ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर ज़रूर कर देना और गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तब तक के लिए take care, bye bye guys.
Goldie की दुनिया में आज आप देखेंगे कि हर्बल मेहंदी आप घर पे सही तरीके से कैसे बना सकते हैं। तो एक बड़ा सा बर्तन ले लेना है, उसमें हमें डाल देना है 200 ग्राम के करीब मेहंदी। मैंने यहाँ पे पैकेट वाली मेहंदी का इस्तेमाल किया है और अब मुझे इसमें डाल देना है कॉफ़ी पाउडर। आप इसमें चाहें तो थोड़ा चुकंदर का रस, अनियन का जूस भी डाल सकते हैं। और अब इस मिक्सचर में मुझे डाल देना है चाय पत्ती का पानी, जिसे मैंने पहले से ही बॉईल करके हल्का सा ठंडा कर लिया था। और अब मैं इसमें लगभग आधा लीटर के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। जिस तरीके से पेस्ट बनाते हैं उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल देना। तो पानी डाल करके मुझे इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसे मिक्स करने में आपको थोड़ा टाइम लगेगा, तो सबसे अच्छा है कि आप इस मिक्सचर को इसी तरीके से छोड़ दीजिए और उसके बाद ऊपर से हमें प्लास्टिक की कवर लगा देनी है। ओवरनाइट हमें रखना है। उसके बाद आप इसे मिक्स कर लीजिए और ये देखिए बहुत ही बढ़िया सी मेहंदी रेडी हो चुकी है। और अब आप अपने बालों पर इसे लगाइए और दो घंटे तक रखिए, बिल्कुल सूखने मत देना, क्योंकि सूखने देंगे तो ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा और ड्राई अच्छा नहीं होता है। सो गाइस, और भी वीडियोस देखने के लिए आज ही गोल्डी की दुनिया को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।